मात्र सूरजमुखी की बात नहीं, बात है MSP की। जब सरकार MSP घोषित करती है, उसको कुछ रुपए बढ़ाती है, बड़े बड़े अपना प्रचार करती है, कभी वो इतने रुपए सूरजमुखी के ऊपर बढ़ाए मोदी जी धन्यवाद, इतने रुपये बाजरे पर बढ़ाए मोदी जी धन्यवाद। जब खरीदने की बारी आती है एक एक दाना भी नहीं खरीदते। अब सूरजमुखी का इश्यू क्या था? हम कुर्सी मांग रहे थे क्या किसान उनसे किसी से, या किसी को क्या, क्या तंग कर रहे थे? उन्होंने कहा था कि अब आपने MSP घोषित की है, MSP के तहत हमारी सूरजमुखी खरीदी है, खरीदने से इनकार कर दिया। जब सूरजमुखी खरीदने से इनकार कर इनकार कर दिया, अंबाला के किसानों ने इकट्ठा होकर के मोड़ा मंडी में मार्केट कमेटी को ताला लगा दिया। Kurukshetra के किसानों ने इकट्ठा होकर के हाईवे पे निकल गए, हाईवे पे निकल गए निकल के फिर lathi charge करवाया जाता है। क्या इस देश के अंदर लोकतंत्र नहीं है क्या? संविधान का राज नहीं है क्या? आप अपनी जब एडवर्टाइजमेंट के लिए इतने तरह के तरीके अपनाते हो, जब आपने खरीदना ही नहीं है, या तो ये कह दो कि इस देश के अंदर MSP है ही नहीं और हम एक दाना नहीं खरीदेंगे, किसानों में हिम्मत होगी तो इकट्ठा होकर के अपना आंदोलन खड़ा करेंगे या इलेक्शन का में कोई मन बढ़ाएंगे, अपने MSP लागू करवा देंगे। झूठ क्यों बोलते हैं? एक तरफ तो आप किसानों का गुमराह करके वोट लेते हैं कि हमने MSP को इतने बढ़ा दिया, और दूसरी तरफ उनका एक दाना भी नहीं खरीदते। और जब वो किसान खरीदने कहते तो उसको लाठियां मिलती हैं, जेलें मिलती हैं। तो हम 12 तारीख को बहुत बड़ी पंचायत Pipli में करने जा रहे हैं और वहाँ बड़ा निर्णय भी हम लेंगे। ये लाठी किसानों पर नहीं लगी मेरे भाई, हमारी MSP पे लगी है। और किसान को अगर MSP नहीं मिलेगी तो आ, किसान बर्बाद हो जाएगा। हम इसको किसी भी तरह से खोने नहीं देंगे। आप देखिए बिहार के अंदर से जो किसान है यहाँ धान लगाने आता, चार चार पाँच पाँच एकड़ का किसान है वो, कभी आप उसको उस कैटेगरी में चार पाँच एकड़ का किसान बिहार से यहाँ हमारे यहाँ Haryana में पंजाब में धान लगाने आता है। क्यों लगाने आता है? क्योंकि आज तक उनके यहाँ मंडियाँ नहीं है, आज को तक उनको किसानों को MSP नहीं मिली। उनका धान ग्यारह सौ रुपये हज़ार रुपये बिकता है, हमारा धान बाईस सौ तेईस सौ रुपये बिकता है, क्योंकि हमारे यहाँ सर छोटू राम ने जन्म ले लिया था और वो कभी जमा गुलामी का जमाना था। MSP वो हमारे को मंडी या देगे, एपीएमसी एक्ट बना करके मंडियां देगे, उनका हम आज तक आभारी हैं, क्योंकि मंडियां हमारे को तोल और मोल दोनों की गारंटी देती हैं, इसलिए किसान यहाँ थोड़ा बचा हुआ है। सरकार कहती है कि हरियाणा पंजाब के किसान को हम बिहार के किसान की तरह चूसेंगे निचोड़ेंगे। हम कहते हैं बिहार के किसान को भी मंडियां दें, सिर्फ इसी सोच का रोला।
इसमें ना दो पहलू हैं। एक पहलू MSP से जुड़ा हुआ है और एक पहलू भाजपा सरकार की जो निरंकुशता और तानाशाही है उससे जुड़ा हुआ है। तो ये जो MSP का सवाल है, दरअसल सूरजमुखी यानी सनफ्लावर वो हमारे कुछ जिलों में बोया जाता है। उसमें Kurukshetra भी है, थोड़ा सा यमुनानगर, थोड़ा सा अम्बाला का इलाका है। तो उसका सड़सठ सौ सात रुपये six thousand seven hundred sixty rupees per quintal उसका MSP है। वो उस पर खरीद नहीं रहे, वो कोई फाइव थाउजेंड में फोर्टी फाइव हंड्रेड पर क्विंटल खरीद रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हम जो भाव का अंतर है, भावांतर जिसको वो कहते हैं, यानी gap of rate of purchase, वो हम भावांतर में लोगों के, किसानों के अकाउंट्स में डाल देंगे। ये एक ऐसा छल है वास्तव में जो न केवल वो डाल देना उतना तो भी घाटा है, फिर भी सड़सठ सौ सात साठ रुपये नहीं बनता है। और क्योंकि सूरजमुखी से तेल निकलता है, तो पिछले दिनों हमारी सरसों की फसल की जिस तरीके से पिटाई हुई, अकेले Haryana में केवल इस सीजन की सरसों के बीस हजार करोड़ रुपए की लूट हरियाणा के किसान की हुई है इस सीजन में अकेली। ये अर्थशास्त्रियों ने कैलकुलेट करके बताया है और उसका मुख्य कारण ये है कि मोदी सरकार तेल जो है कुकिंग का वो बाहर से आयात कर रही है और हमारे जो तिलहन उत्पादन ऑयल सीड प्रोड्यूसर farmers हैं उनको वो उसका रेट देने को तैयार नहीं है। तो बाजरे के साथ भी यही हुआ, बाजरे का MSP नहीं दिया गया और जिस भावांतर की वो एश्योरेंस दी थी, आश्वासन, वो अब तक भी लोगों के खाते में नहीं डला। तो भावांतर एक ऐसा छलावा है जो MSP को ख़त्म करने का तरीका है, एक बीच का रास्ता वो उसमें से निकाल रहे हैं। तो आक्रोश जो पुलिस का जो देखने को मिला, अरे भाई जिन किसानों को आप इतना लूटेंगे वो आक्रोशित होकर सड़क के जलूप पर निकालते हुए अगर अवरोध हो भी गया और वो बैठ भी गए तो आप उनकी सुनवाई करना जरूरी है, ना कि मतलब वो जो रास्ता जिसको लोगों को असुविधा हो रही है वो भी तो किसान ही है और किसानों की समस्या है। किसी जनता के लोगों ने थोड़ी कहा है कि हमें असुविधा कर दी, लेकिन ये हरियाणा के सरपंचों के साथ यही कर रहे हैं, कई बार lathi charge कर चुके। यहाँ पर जो कर्मचारी पुरानी पेंशन स्कीम की बहाली कर उसके साथ भी वही कर रहे हैं।
तो किसी भी मसले को सम्मानजनक ढंग से और जनतांत्रिक ढंग से बुला के सरकार उसकी सुनवाई नहीं कर रही है। ये बहुत बड़ी समस्या है। इसलिए आर्थिक हमला और आजीविका के ऊपर जो हमला है किसान मजदूर पे, वो हमला उनके जनतांत्रिक अधिकारों पे भी है। और ये हमला 28 तारीख को जो हुआ दिल्ली में, वो यही तो था कि पहलवान बेटियों को उस दिन घसीटा जा रहा है तिरंगे के समेत, जिसका मान सम्मान उन्होंने ऊंचा किया था। और जिस दिन नई संसद के उद्घाटन के नाम पर कितना बड़ा एक तमाशा दुनिया ने देखा कि राष्ट्रपति को दूर रख के, विपक्ष को दूर रख के, उपराष्ट्रपति को दूर रख के, आप सेंगोल हाथ में लेके और मतलब अपना राज्याभिषेक करवाना जरूरी समझते हैं, वो भी उसी का नतीजा है निरंकुशता का। तो वो सारा ऊपर से नीचे तक ये समग्र हमला है, जिसका समग्रता में ही मुकाबला करना जरूरी है, ऐसा हम समझते हैं। अभी 12 तारीख को वहाँ पर एक बड़ी पंचायत Pipli में होगी शाहबाद वाले कांड के खिलाफ, और उसमें सारे संगठन जाएंगे। उसके आगे की रणनीति क्या होगी ये उस पर निर्भर करेगा। लेकिन हमारे लगभग पूरे Haryana में जो फसलों की खराबी का मुआवजा है वो लगभग सभी जगह अटका हुआ है। या तो वो खराबा रिकॉर्ड नहीं कर रखा पूरा, अगर 60% खराबा है तो 24% लिख दिया, अगर वो रिकॉर्ड कर दिया तो उसका पूरा दे नहीं रहे। बीमा कंपनियां बहुत बड़ी धोखेबाजी कर रही हैं, जिन्होंने सीएससी के थ्रू बीमा में रजिस्ट्रेशन करवाया था वो रिजेक्ट करवा लिए जब बीमा कंपनी को लगने लगा कि तुम्हें करोड़ों रुपए देने पड़ेंगे। इसलिए बड़ी संख्या में हजारों करोड़ रुपए कंपनियां जो हैं वो देना नहीं चाहती उसका खामियाजा फसलों का, जो कि बाकायदा उनका क्लेम बनता है लोगों का। और सरकार जो है कंपनियों की तरफ खड़ी है और वो किसान का समर्थन नहीं कर रही। ये हालत है प्रदेश भर में। किसान आंदोलन में बहुत बड़ा असंतोष है, मजदूरों में भी है, कर्मचारियों में भी है।